Good morning everyone. तो आज का हम लोगों का टॉपिक क्या है? Regular reflection and diffuse reflection of light. यानी light के दो तरह के reflection होते हैं। reflection तो जान गए, एक है आपका रेगुलर reflection और दूसरा है डिफ्यूज reflection. अब हम लोग इस class में इसी के बारे में चर्चा करेंगे। ओके, यस। तो सबसे पहले देखते हैं कि रेगुलर reflection of light क्या होता है, है ना। Regular reflection of light, regular reflection, regular मतलब क्या हो गया? एक समान रूप से लगातार, है ना, एक समान रूप से reflection होगा। तो कैसा जगह से होगा? यदि कोई आपका सरफेस है, ठीक है, वह सरफेस का यदि नेचर हो, ये सरफेस क्या है? हमारा mirror है। और कैसा सरफेस है इसका? mirror का, mirror का सरफेस जो होगा वह होना चाहिए स्मूथ सरफेस, ठीक है। यदि ये सरफेस स्मूथ है, polished है, तो यहां से जो reflection होगा वह क्या होगा? रेगुलर होगा। रेगुलर कहने का अर्थ हुआ क्या कि अगर आपका एक टॉर्च से हम लोग यहां light मारते हैं तो beam of light जाएगा, ठीक है। एक light ये गया, this is the incident light, next incident light यह गया, अगला incident light ये है, एकदम स्ट्रेट लाइन रहता है, है ना। मैं थोड़ा आड़े तिरछे मेरे से खींचा जा रहा है, लेकिन ये एकदम स्ट्रेट लाइन रहता है, है ना। light हमेशा स्ट्रेट चलता है। और ये reflection जो करेगा वो रेगुलर वे में, क्योंकि ये स्मूथ है, चिकना है, तो ये आपको इस तरह से reflection होगा। जितना एंगल से इंक्लाइन करेगा उतना ही एंगल से ये उठेगा। तो ये है आपका रेगुलर reflection का एग्जाम्पल। क्लियर? तो इसके लिए जरूरत कैसा था हमें? स्मूथ और polished सरफेस का। तो वहां पर क्या होता है? रेगुलर reflection. और ये कैसा कौन हो सकता है? ये होगा हमारा प्लेन mirror, यानी प्लेन mirror से हमेशा regular reflection of light show होता है, है ना। तो हम कह सकते हैं, लिख सकते हैं यहाँ पर कि it occurs, regular reflection of light, है ना, occurs from a smooth surfaces, smooth surfaces से ये होता है पर होता है like that of plane mirror. As example हम लिख सकते हैं, हमारा क्या है, प्लेन mirror, और नहीं तो कोई बहुत हाईली polished सरफेस है, है ना, या हाईली polished मेटल सरफेस, या हाईली polished मेटल सरफेसेज। तो यहाँ से क्या होगा, आपको regular reflection of light show होगा। और इस रेगुलर reflection of light में ये जो आपका यहाँ पर एंगल आई और एंगल आर होगा, यहाँ भी होगा एंगल आई और एंगल आर, है ना, ये होगा एंगल आई और एंगल आर, सभी में होंगे, है ना, यानी एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ reflection. तो इन सब में क्या होंगे, वो आपको समान रूप से होगा। यानी कहने का अर्थ हुआ कि angle I one is equal to angle R one is equal to angle I two is equal to angle R two is equal to angle I three is equal to angle R three, so and so. यदि एक टॉर्च के बीम से light फेंका गया है तो, है ना, तो वो सारा आपका एक ही प्लेन में एक ही तरह से ये प्रवाहित होंगे। क्लियर? तो ये तो आपको रेगुलर reflection of light समझ में आया। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक है हमारा डिफ्यूज reflection, है ना, diffuse reflection of light, D I double F U S E, diffuse. Diffuse को हम लोग दूसरा नाम दे सकते हैं क्या, इरेगुलर। इरेगुलर, रेगुलर का अपोजिट हो गया क्या, इरेगुलर। I R जोड़ दीजिए तो हो गया क्या, इरेगुलर, है ना, I R जोड़ दिए तो रेगुलर का अपोजिट हो गया इरेगुलर। या इसको तीसरा नाम एक और नाम दे सकते हैं, स्कैटरिंग कहते हैं। इरेगुलर reflection तो कहते ही हैं, इरेगुलर reflection of light. और इसका एक तीसरा नाम क्या है, एक नाम इसका और है, उसे कहते हैं scattering of light, scattering of light. इसका मतलब हुआ कि light छितरा जाता है, light जो है वो छितरा जाता है, एक समान तरह से आपको light नहीं फैलता है बल्कि छितरा जाता है। जैसे आपके टेबल पर कोई कीबोर्ड रखा हुआ है, है ना, या आपका टेबल ही है, या कोई भी आपका ऑब्जेक्ट है, वो ऑब्जेक्ट से जितने भी उस पर light पड़ते हैं, तो कोई light इधर तो कोई light इधर, कोई light यहाँ पड़ा तो इधर, तो कोई light पड़ा तो इधर। तो यानी कि यहाँ जो reflection हो रहा है वो क्या हो रहा है, इरेगुलर हो रहा है, माने चारों तरफ फैल जाता है। इसी के चलते ये क्या कर जाता है, स्कैटर कर जाता है। जब इंसिडेंट होगा तो light का क्या होगा, स्कैटरिंग हो जाएगा, जिसके चलते क्या होगा कि आपको किसी भी रूम के किसी भी कोने में कोई भी ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो आप उसे देख पाते हैं। अगर यह स्कैटरिंग नहीं हो, डिफ्यूज reflection नहीं हो, तो आप किसी भी ऑब्जेक्ट को नहीं देख सकते हैं। और स्कैटरिंग और डिफ्यूजन, डिफ्यूज reflection या इरेगुलर reflection का एक ही रीजन है। क्या है रीजन, ये बताएंगे मेरे को। इसका एकमात्र कारण है क्या कि जो ये इनका जो सरफेस होता है वो रफ होता है, R O U G H, rough surfaces होता है। और इसी रफ सरफेस के होने के चलते यहाँ reflection इरेगुलर होता है। अब मैंने आपको light दिखाया, इधर चला गया इधर, ऐसा नहीं है कि इधर से ऐसे क्यों गया, क्यों गया, तो इसके पीछे कारण था क्या कि यहाँ बहुत महीन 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 आपको ऑब्जेक्ट पर डिफरेंसेज है। अब क्या है ना कि आप तो देख रहे हैं कि भाई ये हम पंद्रह डिग्री एंगल पर मारे, लेकिन वास्तव में जब इस ऑब्जेक्ट पर पड़ता है तो यहाँ पर जो एंगल बनना है वो पंद्रह डिग्री का बनने का, वो इसके जगह पर बन गया पचास डिग्री। तो जब पचास डिग्री बना तो ये मूव भी करेगा पचास डिग्री से। इसी जगह पर दूसरा light पड़ रहा है तो वो पड़ रहा है अस्सी डिग्री पर, तो वो मूव कर रहा है अस्सी डिग्री से। क्यों? क्योंकि वो रफ सरफेस है, खुदरा सरफेस है। यदि आप उसे माइक्रोस्कोप से देखिएगा तो इस तरह से दिखाई देगा, यूं बड़े-बड़े विली दिखाई देंगे, है ना। तो जिसके चलते ये क्या होते हैं, light को स्कैटर कर देते हैं, छितरा देते हैं, है ना। और उससे वह ऑब्जेक्ट पूरे कमरे में किसी भी कोने से, किसी भी एंगल से वो दिखाई देता है। और यदि किसी ऑब्जेक्ट से पर डिफ्यूज reflection हो रहा है तो वहां पर कोई इमेज फॉर्म नहीं करेगा, है ना। तो नो इमेज इज फॉर्म्ड, कोई इमेज फॉर्म नहीं करता है। No image is formed in diffuse reflection. Diffuse reflection में किसी भी तरह का कोई भी इमेज फॉर्म नहीं करता है। क्लियर है? ऑफ light.
तो जैसे आप देख सकते हैं कि आपके घर में बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स हैं, जैसे आपका दे सकते हैं चौक है जिससे लिखते हैं, टेबल है, कार्डबोर्ड है, पेपर है। आप अपने कमरे में all objects except mirror and highly polished surface, सारा का सारा सरफेस जो होता है वो क्या है, इरेगुलर reflection शो करता है। और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है, और वो ये मैटर है सबसे इंटरेस्टिंग कि आप जिस दर्पण में अपना चेहरा देखते हैं, है ना, वो चेहरे, वो दर्पण को आप कह रहे हैं कि हाईली polished है, यह मेरा हाईली polished है, हाईली स्मूथ है, इसलिए यहाँ सिर्फ रेगुलर reflection हो रहा है। नहीं, ओनली यहाँ रेगुलर reflection नहीं हो रहा है इस हाईली polished पर भी, यहाँ कुछ इरेगुलर reflection भी हो रहे हैं, क्योंकि थोड़ा यहाँ माइनर यहाँ खुरदुरापन भी है, जिसी के चलते यह mirror हमारा कमरे के किसी भी छोर से दिखाई देता है। क्लियर? यानी इस वर्ल्ड में, इन दिस वर्ल्ड कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट आप नहीं देखे होंगे जो कि प्योर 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 स्मूथ होगा, वो कुछ न कुछ उसमें खुरदरापन रहेगा ही, और जिसके चलते वहां डिफ्यूज reflection पाया ही जाएगा। ओके, और इसका एक जबरदस्त एग्जाम्पल है हमारा सिनेमा स्क्रीन। आप कभी हॉल गए होंगे, सिनेमा हॉल, है ना, तो वहां आप देखते हैं बहुत बड़ा स्क्रीन लगा हुआ रहता है, और उस स्क्रीन पर उसके सामने से फोकस मारा जाता है, और वहां पर क्या है, आपका मूवी चलता रहता है, और उस मूवी को आप कहीं भी रूम में बैठ करके आसानी से देख पाते हैं। वो क्यों देख पाते हैं? क्योंकि यहाँ पर जो है स्कैटरिंग ऑफ light हो रहा है, स्कैटरिंग ऑफ light हो रहा है, यानी डिफ्यूज reflection हो रहा है, यानी इरेगुलर reflection हो रहा है। इसी के चलते सिनेमा स्क्रीन पर आप रूम में किसी भी कोने से बैठ करके आप उस फिल्म को देख पाते हैं, है ना। और दूसरा जो हम लोगों ने पढ़ा था लॉज ऑफ reflection, क्या ये इरेगुलर reflection में एप्लीकेबल है?
Laws of reflection कहाँ कहाँ अप्लीकेबल है? तो यह अप्लीकेबल है रेगुलर reflection में, ये हम लोग जानते हैं। और रेगुलर reflection होता कहाँ है? On highly polished surface, highly polished smooth surface. तो ये तो इरेगुलर reflection पर नहीं फॉलो होगा, नहीं, ये इरेगुलर reflection पर भी फॉलो होता है, है ना। जहां भी reflection होगा वहां हमारा ये लॉज ऑफ reflection जो हमने आपको पढ़ाए थे, टू लॉज ऑफ reflection, ये दोनों का दोनों लॉ फॉलो होते हैं। ओके, तो आपने देखा, क्या देखा? रेगुलर reflection और इरेगुलर reflection, है ना। तो ये दोनों चैप्टर देख लिए। तो अब हम लोग मिलेंगे दो मिनट के ब्रेक के बाद। Okay, thank you.